हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ मूंगफली की चिक्की। मूंगफली और इसमें हमने साथ में तिल का भी प्रयोग किया। यह बहुत इजी है, झटपट बन जाता है और शाम के खाने के लिए और रात के डिनर के बाद खा सकते हैं और ये शुगर पेशेंट भी खा सकते हैं। देखिए, मैंने दाने को सेक के छिलके निकाल के रखा है और तिल को भून के रखा है। अब मैं एक कढ़ाई लूँगी और उसे अच्छे से गर्म करेंगे। जब हमारी कढ़ाई अच्छे से गर्म होगी तब हम उसमें एक कटोरी भर के गुड़ डालेंगे। ये डेजर्ट में गुड़ का बना रही हूँ ताकि हम इसे रोज़ आसानी से खा सकते हैं, क्योंकि शक्कर आजकल हेल्दी नहीं। अब हम इस गुड़ को पिघलाएँगे, हमें इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है और गुड़ को हम तेज़ आंच पर पिघलाएँगे और इसकी चाशनी बनाएँगे। जब यह चाशनी बनने लग जाए तब हमें आँच को बिल्कुल स्लो करना है, वरना हमारा गुड़ जल जाएगा। देखिए, अब हमारा गुड़ पिघल कर अच्छे से चाशनी बन रही है। हम इस डेजर्ट को बहुत आसानी से घर में बना सकते हैं, क्योंकि खाना खाने के बाद रोज़ कुछ मीठा खाने का मन होता है। हम इसे छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं, क्योंकि इसमें मूंगफली और तिल है, जिससे कि प्रोटीन की कमी पूरी होती है। बहुत अच्छा है, बच्चों के लिए हम इसे बना कर रख सकते हैं और एग्ज़ाम टाइम में भी बच्चों को दे सकते हैं, जिससे कि बच्चों को प्रोटीन की कमी पूरी हो जाए और खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। हम इसे लंच में भी पैक कर सकते हैं। मेरी यह रेसिपी बहुत ही आसान है और एक बार आप इसे देखिए और बनाइए, बहुत आसानी से बन जाती है। अब हमारी जो चाशनी है देखिए लगभग बनकर तैयार हो गई है और इसमें देखिए कितने अच्छे से फेस आ रहा है। हमें इस स्टेज तक हमारी चाशनी को बनाना है और पकाकर तैयार कर लेना है। मैंने जो मूंगफली के दाने हैं उन्हें ड्राई रोस्ट किया था और उनके छिलके निकाल कर उन्हें थोड़ा दरदरा करके रख लिया है और तिल्ली को भी हमने ड्राई रोस्ट ही कर कर तैयार कर रखा है। ये सब चीज़ें हमने पहले से ही तैयार करके रख ली है। अब देखिए हमारा गुड़ लगभग बनकर तैयार हो गया है। जब इस स्टेज पे हमारा गुड़ आ जाएगा तब अब हम इसमें हमारी आगे की प्रोसेस करेंगे। अब हम इसमें एक चुटकी खाने का सोडा डालेंगे। खाने का सोडा डालने से देखिए हम जैसे ही डालेंगे इसमें फेस आना शुरू हो जाएगा और डालते से ही हमें इसे अच्छी तरह से हिलाना है और सोडा डालने के बाद इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा और ये वाइट वाइट होने लग जाएगा और उसमें बहुत अच्छे से झाग बनना शुरू हो जाएँगे। देखिए हमारा गुड़ कितना सफ़ेद हो गया और उसमें कितना प्यारा झाग बनना शुरू हो गया। अब हम अब इसमें हमारे दाने और तिल्ली को ऐड कर लेंगे। दालें और तिल्ली ऐड करने के बाद हमें इसे फटाफट मिलाना है। देखिए, और उसे दो मिनट फटाफट मिलाना है और अब इस स्टेज पे हमें अपनी गैस को बंद कर देना है। देखिए, हमारी चाशनी ने पूरा दाने और तिल्ली को सोख लिया है। अब हम इसे प्लेट से प्लेट में निकालेंगे। अब हम इसे एक घी लगी हुई प्लेट में निकाल कर फटाफट फैला देंगे। इस स्टेज पे हमें थोड़ा जल्दी करना है क्योंकि चाशनी बहुत जल्दी सूख जाएगी। देखिए अब हमारे बनकर तैयार है। अब इसमें हमने कट लगा दिया है और छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है और इसे बाउल में निकाल लिया है। अब हमारी गुड़ पट्टी या गुड़ की मिठाई बनकर तैयार है। आप इसे स्टोर करके रखिए और जब इच्छा हो खाइए। देखिए कितनी ही आसानी से बन जाती है और पाँच मिनट में रेसिपी बनके तैयार। पसंद आए तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.